नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BFA के बारे में, यानी Bachelor of Fine Arts, ठीक है। इस कोर्स के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में, इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में, इसके फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में, टॉप कॉलेजेस कौन-कौन से हैं। अगर आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय से करना चाहते हैं तब इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, ठीक है। और स्कोप क्या है, बेनिफिट्स क्या है BFA करने का, ठीक है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं, सैलरी क्या है, ठीक है, और एडमिशन प्रोसेस में मेरिट है या एंट्रेंस है, कैसा है, क्या प्रोसेस है, ठीक है। तो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं BFA में क्या होता है। BFA Course जो है बहुत ही अच्छा कोर्स है, बहुत ही अच्छा कोर्स है, जिसका भी आर्टिस्टिक नेचर है, जिसके पास स्किल्स हैं जैसे ड्राइंग की, स्केचिंग की, विजुअलाइजिंग की, या फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं, प्रेजेंटेशन की स्किल है, ठीक है, सिनेमेटिक स्किल्स हैं, तो उसके लिए BFA बहुत ही बेटर कोर्स है। इसमें क्या होता है, स्ट्रीम डिवाइड होते हैं, जैसे अप्लाइड आर्ट्स, पेंटिंग, ये BFA जो है तीन चार कैटेगरीज में डिवाइड हो गया है, ठीक है। तो अप्लाइड आर्ट्स हो गया, पेंटिंग हो गया, हिस्ट्री ऑफ आर्ट्स हो गया, प्रिंट मेकिंग हो गया, स्कल्पचर हो गया, विजुअलाइजिंग कम्युनिकेशन, विजुअल विजुअलाइजिंग आर्ट्स हो गई। तो ये सब डिवीज़न है, मतलब जैसे आपका नंबर होगा, जैसे आपकी मेरिट होगी, वैसे आपको कोर्स मिलेगा। तो BFA applied arts, BFA painting, BFA in painting, BFA in history of arts, तो आपके मेरिट के बेसिस पर अगर आप इलाहाबाद विश्वविद्यालय से करना चाहते हैं तो जैसी आपकी मेरिट बनेगी वैसे आपको कोर्स मिलेंगे। अप्लाइड आर्ट्स जो होता है सबसे ज़्यादा डिमांडिंग कोर्स है, ठीक है। अगर आपके नंबर सबसे ज़्यादा होंगे, अच्छे होंगे, ठीक है, तब आपको अप्लाइड आर्ट्स मिलेगा। सबकी सीटें जो हैं लिमिटेड हैं, अप्लाइड आर्ट्स की, पेंटिंग की, हिस्ट्री की, तो ये सब तो बहुत नीचे जितना जाओगे उतना बढ़ती चली जाएंगी सीटें। अप्लाइड आर्ट्स की सीटें जो है बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग कोर्स है, इसकी सीटें लिमिटेड हैं, इसलिए अच्छा स्कोर करिएगा तभी जाके आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर करेंगे, अच्छे से कट ऑफ क्लियर करेंगे, तब जाके आपको अप्लाइड आर्ट्स में मिलेगा मौका, ठीक है, अगर आप इलाहाबाद से करना चाहते हैं तो, ठीक है। तो अब ड्यूरेशन की बात करें, कोर्स ड्यूरेशन जो इसका होता है वो चार साल का होता है, ठीक है। बहुत सारे कैंपस कॉलेज ऐसे हैं, यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जहाँ तीन साल का भी होता है। बीएचयू में सर्टिफिकेट कोर्स एक साल का भी होता है, ठीक है। लेकिन आपको इसको रेगुलर करना चाहिए क्योंकि ये प्रैक्टिकल ओरिएंटेड कोर्स है, इसलिए सर्टिफिकेट कोर्स से कोई मतलब, मतलब नहीं है, इसका कोई लेना देना नहीं है। कर लेंगे, डिग्री मिल जाएगी, बात की बात है। लेकिन ये प्रैक्टिकल ओरिएंटेड कोर्स है, इसलिए आपको रेगुलर करना चाहिए ताकि प्रैक्टिस होगी, प्रैक्टिकल करेंगे तभी अच्छा कर पाएंगे। और जब चार साल का कोर्स होता है तो इसमें एक साल फंडामेंटल्स आपको सिखाए जाते हैं, जिसको अप्लाइड आर्ट्स वाले को भी करना होता है, पेंटिंग वाले को भी करना होता है, हिस्ट्री ऑफ आर्ट्स वाले को, जितनी भी कैटेगरीज हैं BFA की सबको पढ़ना पड़ेगा फर्स्ट ईयर फंडामेंटल आर्ट्स, ठीक है।
फिर उसके बाद आपका स्पेशलाइजेशन होगा, जो सब्जेक्ट जैसे अप्लाइड आर्ट्स आपका है, इसमें स्पेशलाइजेशन कोर्स होगा, ठीक है। हिस्ट्री ऑफ आर्ट्स है तो इसमें स्पेशलाइजेशन कोर्स होगा, प्रिंट मेकिंग है तो इसमें स्पेशलाइजेशन कोर्स होगा तीन साल का, ठीक है। एक साल फंडामेंटल जो सबको करना है, तीन साल स्पेशलाइजेशन जो आपका कैटेगरी है उसको करना है, ठीक है। तो एडमिशन प्रोसेस की बात मैं करूँगा वो हर जगह अलग होती है, कहीं पे मेरिट बेस होगी, कहीं पे एंट्रेंस होगी। तो आपके इलाहाबाद विश्वविद्यालय में जो है वो एंट्रेंस बेसिस है, ठीक है, एंट्रेंस बेस्ड है। आपको एग्जाम क्लियर कर, एंट्रेंस की बात करेंगे तो आपको क्या क्लियर करना है, ठीक है। एंट्रेंस में ठीक वही क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा जो बीए स्टूडेंट्स को मिलता है, ठीक है। बीए के स्टूडेंट्स को क्या मिलता है, देखिए जनरल इंग्लिश हिंदी, या तो आप हिंदी के 25 क्वेश्चन करिए या इंग्लिश के करिए। मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है अच्छे से, उसको आप सॉल्व करिए, Instagram पर follow कर लीजिए, वहाँ बहुत सारे प्रैक्टिस सेट हैं, उसको सॉल्व करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा Instagram का, ठीक है। जनरल अवेयरनेस हो गया, जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट हो गया, सब्जेक्ट टेस्ट हो गए। तो जनरल अवेयरनेस जीएस के 25 क्वेश्चन आते हैं, मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, प्लेलिस्ट बनाई है, जाकर देखिए, अच्छे से देखिए। अगर आपको अप्लाइड आर्ट्स में एडमिशन लेना है तो स्कोर अच्छा करना होगा। जनरल मेंटल एबिलिटी, तार्किक क्षमता का क्वेश्चन आता है इसमें, इसको अच्छे से करिए। सब्जेक्ट टेस्ट सात होते हैं, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और क्या होता है, philosophy, logic, political science, civics, जो भी है सात होते हैं, जिसमें से आपको तीन करना होता है, ठीक है। ये देखिए civics, economics, geography, history, logic, Sanskrit and Urdu सात होते हैं, जिसमें आपको तीन सेलेक्ट करना होगा एग्जाम टाइम और फिर करना होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपके एंट्रेंस एग्जाम की बात, आपको यही करना है। फिर उसके बाद आपकी जो यहाँ मेरिट बनेगी, यही मेरिट के बेसिस पे नहीं ले लिया जाएगा, आपको प्रैक्टिकल देना होगा, ठीक है। प्रैक्टिकल भी टू टाइप के होंगे, एक ऑब्जेक्टिव ड्राइंग होगी 90 मिनट्स की 150 मार्क्स का, एक मेमोरी ड्राइंग होगी और वो, वो भी 90 मिनट्स की होगी, ठीक है, 150 मार्क्स की, ठीक है। समझ रहे हैं ना बात को। आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा जो ऐसा बीए वालों का होता है, फिर उसके बाद आपको प्रैक्टिकल भी देना होगा 300 नंबर का, फिर आपका 300 का प्रैक्टिकल हो गया, 300 का एंट्रेंस एग्जाम हो गया, ठीक है। तो 600 में टोटल 600 हो गए, 600 में से आपकी मेरिट बनेगी। तो आपको स्कोर इसमें अच्छा ही करना होगा, मैं अलग से बता दूंगा, आप लोग कांटेक्ट कर लेना या फिर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो ये हो गई बात आपके एडमिशन प्रोसेस की, कैसे आपको एडमिशन लेना है यहाँ पर। और बात करें को उसकी फ़ीस स्ट्रक्चर की, तो फ़ीस स्ट्रक्चर इलाहाबाद का ज़्यादा नहीं है। वहीं अगर डीयू से कंपैरिजन करें, बीएचयू से कंपैरिजन करें, तो इलाहाबाद बहुत ही नॉर्मल फ़ीस में आपका BFA कंप्लीट करवा देगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, आपको ड्रेस कोड follow करना पड़ेगा। यहाँ अलग से आपको एक ड्रेस मिलेगा, उसको मीन्स ड्रेस कोड है यहाँ पर BFA में, ठीक है। एज लिमिट कोई ज़्यादा है नहीं, 22 साल से छोटे होने चाहिए, बाकी तो हो ही जाएगा। और क्या है बात इसमें, सेमेस्टर पैटर्न को follow करता है, ठीक है। और क्या बचा, तो यही सब है, ठीक है। और ड्राइंग, स्केचिंग, विजुअलाइजिंग, ये सब स्किल्स आपके पास होनी चाहिए, समझ रहे हैं ना बात को। एलिजिबिलिटी में ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, परसेंटेज की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। बहुत सारे कॉलेजेस हैं जहाँ पर परसेंटेज चाहिए होता है, लेकिन यहाँ पर कोई परसेंटेज मिनिमम डिसाइड नहीं है, बस पास होना ज़रूरी है आपका। बेनिफिट की बात करें तो बेनिफिट क्या है इसका, बेनिफिट BFA का क्या है कि आप आर्ट्स टीचर बन सकते हैं बिना बीएड किए, आपको फिर बीएड नहीं करना पड़ेगा टीचिंग करने के लिए, आप आर्ट्स के टीचर बन सकते हैं बिना किसी बीएड डिग्री के, ठीक है, टीचिंग डिग्री के। BFA इतना ज़्यादा बेनिफिट आपको देगा, ठीक है। आर्ट BFA कर लिए, समझो आर्ट टीचर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं कहीं भी, किसी भी कॉलेज में, किसी भी इंस्टीट्यूट में, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में, ठीक है। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ तो टीचर हो गया, एडवर्टाइज़र हो गया, आर्ट्स एंड डायरेक्टर हो गया, सॉरी आर्ट्स का डायरेक्टर हो गया, डाटा विजुअलाइज़र हो गया, स्केचिंग आर्टिस्ट हो गया, थ्री डी आर्टिस्ट हो गया, एनिमेटर हो गया। एनिमेशन का बहुत ज़्यादा ज़माना है, उसमें आपको काम मिल सकता है। न्यूज़ चैनल्स में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है आर्टिस्ट की। कॉमिक्स जो लिखते हैं, नॉवेल्स लिखते हैं, उनके पास आपको काम मिल सकता है। मीन्स बहुत ही ज़्यादा सैलरी आपके स्पेशलाइजेशन और सेक्टर्स पर डिपेंड करती है कि आप किस सेक्टर में काम करते हैं, टीचिंग में करते हैं, न्यूज़ एजेंसी में काम करते हैं, स्केचिंग में कहाँ करते हैं काम, ठीक है। तो 40 से 4 लाख तक का इसमें आपको स्कोप है सैलरी का, ठीक है। बाकी जो भी डाउट हो कमेंट सेक्शन या फिर Instagram का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, व्हाट्सअप नंबर होगा, जैसी भी रिक्वायरमेंट है, जो भी डाउट है आप कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सारी प्रॉब्लम आपको मिल जाएगी, ठीक है। और हाँ, आप लोग व्हाट्सअप कर देना, मैं बता दूंगा ऑब्जेक्टिव ड्राइंग, मेमोरी ड्राइंग में क्या भी क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करिए, अच्छे से पढ़ाई करिए अगर आपको अप्लाइड आर्ट्स में एडमिशन लेना है तो, समझ रहे हैं ना बात को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए, जो भी डाउट हो Instagram और कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है।